अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप आप लोग ठीक होंगे। लास्ट लेक्चर भी आप लोगों ने गो थ्रू कर लिया होगा। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने multiplexers को डिज़ाइन किया था और दो तीन तरीके देखे थे जिनको यूज़ करते हुए हमने पहले फोर क्रॉस वन और फिर एट क्रॉस वन के MUX डिज़ाइन किए थे। और in the end of the last lecture हम लोगों ने eight cross one MUX using two four cross one muxes and one OR gate ये डिज़ाइन किया था। और इसका ये सर्किट लास्ट टाइम हमने देखा था, ये सर्किट बेसिकली इसका डिज़ाइन हुआ था। तो इसके एक दो कॉम्बिनेशन सिर्फ मैं यहाँ वेरीफाई करवा देता हूँ। फॉर इंस्टेंस अगर S two, S one, S zero पे ज़ीरो वन ज़ीरो सिलेक्शन लाइंस पे आए तो देखते हैं कि फाइनल आउटपुट क्या आती है। When S2 is 0, S1 is 1 and S0 is 0, तो पहली बात ये S2 not होके पहले multiplexer के इनेबल इनपुट को जा रहा है तो यहाँ वन आ जाएगा, और ये S2 direct इस सेकंड multiplexer के इनेबल इनपुट को जा रहा है तो यहाँ ज़ीरो आ जाएगा। ठीक है, इसका मतलब है कि लोअर multiplexer जो है वो डिसेबल हो जाएगा और जो अपर multiplexer है वो इनेबल हो जाएगा। दूसरी बात, इन दोनों multiplexer को जो कॉमन सिलेक्शन लाइंस आ रही हैं वो एस वन और एस ज़ीरो है और वो वन ज़ीरो है। यहाँ भी वन ज़ीरो आ रहा है और यहाँ भी वन ज़ीरो आ रहा है। ठीक है, लेकिन ये तो चूँकि डिसेबल है तो इसलिए इसकी आउटपुट तो ज़ीरो आएगी, और ये चूँकि एनेबल है और इस पर वन ज़ीरो आ रहा है तो वन ज़ीरो पे जो इसकी थर्ड लाइन है, first line, second line, third line, इस पर जो इनपुट आ रही है वो यहाँ आउटपुट पे आ जाएगी, तो आउटपुट पे आई टू मुझे मिल जाएगी। ठीक है, और आगे हमने एक और गेट यूज़ किया हुआ है and I two OR with zero is I two. So it means जब सिलेक्शन लाइन ज़ीरो वन ज़ीरो होंगी तो हमें आई टू जो है वो आउटपुट पे मिलेगी। और यही हमने देखा था कि ज़ीरो वन ज़ीरो ये टू का कोड है, तो अकॉर्डिंगली आई टू इनपुट जो है that will route to the output. ठीक है, अब अगर हम इसको चेंज कर देते हैं, लेट से सिलेक्शन लाइंस का कॉम्बिनेशन चेंज कर देते हैं, मैं यहाँ ज़ीरो वन ज़ीरो के बजाय लेट से वन वन ज़ीरो करता हूँ। ठीक है, अब जब एस टू वन है तो यहाँ नॉट तो ज़ीरो हो जाएगा, और दूसरी तरफ चूँकि एस टू आ रहा है डायरेक्ट तो एस टू वन है तो यहाँ वन हो जाएगा। इट मीन्स अब इस केस में लोअर multiplexer इनेबल होगा और अपर multiplexer वो डिसेबल हो जाएगा।
जब अपर multiplexer डिसेबल होगा तो इसकी आउटपुट पे ज़ीरो आएगा, ठीक है। लोअर multiplexer एनेबल है और इसकी सिलेक्शन लाइंस को वही वन ज़ीरो आ रहा है, तो जब वन ज़ीरो आएगा तो इसकी थर्ड लाइन जो है, जो भी उस पर इनपुट आ रही है थर्ड लाइन पे, first second third one zero के ऊपर, इसकी थर्ड लाइन पे जो इनपुट आ रही है वो आउटपुट पे आ जाएगी। तो यहाँ आई सिक्स आ जाएगा और आई सिक्स और विद ज़ीरो यहाँ finally I six final output पे आ जाएगा, ठीक है। और हमें पता है कि वन वन ज़ीरो अगर सिलेक्शन लाइंस पे हो, एट क्रॉस वन MUX में वन वन ज़ीरो सिक्स का कोड है, तो वन वन ज़ीरो पे आई सिक्स जो है वो आउटपुट पे ट्रांसमिट होगी। That's it. I hope ये चीज़ क्लियर होगी, ठीक है। अब हम आगे मूव करते हैं। अच्छा, आज हम लोग जो multiplexer हम ऑलरेडी डिज़ाइन कर चुके हैं, four cross one, eight cross one, similarly you can design sixteen cross one multiplexer, thirty two cross one multiplexer as well. आज हम उनकी कुछ एप्लीकेशन देखेंगे और मैं एक एप्लीकेशन जो है वो ये कि हम किसी भी बूलियन फंक्शन को multiplexer यूज़ करते हुए हम डिज़ाइन कर सकते हैं। ऑलरेडी हमने देखा था कि हम बूलियन फंक्शन को एंड और गेट से डिज़ाइन कर सकते हैं, हम नैंड गेट से डिज़ाइन कर सकते हैं, हम नॉर गेट से डिज़ाइन कर सकते हैं, हम डिकोडर से भी डिज़ाइन कर सकते हैं। और आज हम देखेंगे कि किसी बूलियन फंक्शन को अगर हमने multiplexer से डिज़ाइन करना है तो उसकी क्या टेक्निक है। तो लेट्स से स्टार्ट करते हैं एक एग्जांपल से। हमें एक फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है, एफ एक्स वाई ज़ी, और उसमें जो टर्म है वो x bar y bar z bar plus x bar y bar z plus x y bar z bar plus x y z. Let's see इस फंक्शन को हम multiplexer के साथ डिज़ाइन करना चाहते हैं। तो ये पहला तरीका मैं आपको बताने लगा हूँ, जिसमें हम ये करेंगे कि जिस फंक्शन को इम्प्लीमेंट करना है देख लेंगे कि उसमें कितने वेरिएबल हैं। अगर थ्री वेरिएबल्स हैं फॉर इंस्टेंस, तो हम एट क्रॉस वन का multiplexer यूज़ करेंगे। अगर थ्री वेरिएबल वाले फंक्शन को हमने इम्प्लीमेंट करना है तो उसके लिए हम एट क्रॉस वन का multiplexer यूज़ करेंगे। I mean ये जो तीन वेरिएबल्स हैं इनको हम उस multiplexer की सिलेक्शन लाइंस के तौर पे यूज़ कर लेंगे। फंक्शन की जो तीन वेरिएबल्स हैं उनको हम सिलेक्शन लाइंस के तौर पे यूज़ कर लेंगे। और आपको पता है कि जब तीन सिलेक्शन लाइंस होती हैं तो उस केस में एट इनपुट्स होती हैं, ठीक है। तो it means eight inputs, output तो सिंगल होती है, तो एट क्रॉस वन का MUX जो है वो यूज़ होगा इस केस में। और उसमें पहली इनपुट आई ज़ीरो, दूसरी I one, I two, I three and so on till I seven. अब हमें सिर्फ ये बताना होगा कि आई ज़ीरो पे क्या अप्लाई करना चाहिए हमें, I one पे क्या अप्लाई करना चाहिए, आई टू पे क्या अप्लाई करना चाहिए and so on till I seven. हमें सिर्फ ये अगर पता चल जाए कि इन इनपुट्स पे क्या अप्लाई करना है सो that ये वाला फंक्शन जो है इसके थ्रू इम्प्लीमेंट हो जाए।
तो इसको करने के लिए लेट से ये फंक्शन हम इम्प्लीमेंट करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो इसको पहले मिन टर्म्स की फॉर्म में लिख लें। This is M zero, this is zero zero one M one, this is one zero zero M four and this is M seven, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं sigma zero one four and seven, ठीक है। इसका truth table बना लें। तो एक्स वाई ज़ी तीन वेरिएबल हैं, तो आपको पता है आठ कॉम्बिनेशन बनेंगे। अब इस फंक्शन को आप truth table में ट्रांसफॉर्म कर लें। तो एक एम ज़ीरो है, this is M zero, तो उसके अगेंस्ट वन आ जाएगा। एम वन है, this is M one, M one के अगेंस्ट वन आ जाएगा। एम फोर है, no this is M four, तो इसके अगेंस्ट वन आ जाएगा। और एम सेवन है, this is M seven, तो इसके अगेंस्ट वन आ जाएगा, ठीक है। और बाकी सारे क्या होंगे? बाकी सारे ज़ीरो होंगे, ठीक है, क्लियर। तो M zero, M one, M four और एम सेवन, इन पे वन है और बाकी सारे ज़ीरो हैं। और हमें ये भी पता है कि जब चूँकि एक्स वाई ज़ी को हमने सिलेक्शन लाइंस के तौर पे दिया है यहाँ पे, यानी इसको एस टू कह दिया, इसको एस वन और इसको एस ज़ीरो, ठीक है। तो जब S two, S one, S zero यानी X Y Z zero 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 होगा, यानी जब यहाँ पे ज़ीरो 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 होगा तो उस वक्त आई ज़ीरो सेलेक्ट होकर आउटपुट पे आएगी, ठीक है। तो उस वक्त आउटपुट पे हमें क्या चाहिए? हमें वन चाहिए, ठीक है। और ये इसकी आई ज़ीरो है, हमें पता है जब यहाँ ज़ीरो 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 अप्लाई करेंगे तो इसकी आई ज़ीरो आउटपुट पे आएगी। तो हम क्या करें, हम इसकी आई ज़ीरो पे वन अप्लाई करते हैं। ये वन हम यहाँ से ले आते हैं, ठीक है, क्लियर। अच्छा, और कहाँ कहाँ हमें वन चाहिए? ज़ीरो ज़ीरो वन जब हम यहाँ अप्लाई करें, ज़ीरो ज़ीरो वन अप्लाई करें तो उस वक्त I one select होकर आउटपुट पे आएगी और उस वक्त भी हमें आउटपुट पे वन चाहिए। It means एक वन हमें यहाँ चाहिए, ठीक है। And so on M four पे यानी वन ज़ीरो ज़ीरो जब सिलेक्शन वन ज़ीरो ज़ीरो होंगी तो आई फोर सेलेक्ट होगी, उस पर भी हमें वन चाहिए तो यहाँ वन अप्लाई कर दिया। और एक जब वन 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 होगा उस वक्त आई सेवन सेलेक्ट होगी तो आई सेवन पे भी हम वन अप्लाई कर दें, ठीक है, क्लियर। और बाकी क्या है, बाकी जो टर्म्स रह गई हैं उन पे हमें क्या मिलना है, एम टू पे, एम थ्री, फाइव और सिक्स, ये क्या हैं, ये ज़ीरोज़ हैं। ये बेसिकली क्या हैं, ये ज़ीरोज़ हैं। तो हम क्या करें, it means जब ज़ीरो वन ज़ीरो अप्लाई करेंगे हम एज सिलेक्शन लाइंस तो उस वक्त आई टू सेलेक्ट होगी और उस वक्त हमें आउटपुट पे ज़ीरो चाहिए, तो हम ये ज़ीरो यहाँ से अप्लाई कर देते हैं, ये ज़ीरो, ठीक है। एंड सो ऑन, जो बाकी बची हैं उनको हम ज़ीरो से कनेक्ट कर देते हैं। And that's it, circuit design हो गया, ठीक है।
सर्किट डिज़ाइन हो गया। आपको पता है कि इस multiplexer के इन साइड आठ एंड गेट्स लगे हुए हैं, एक और गेट लगा हुआ है। वो आठों एंड गेट्स की आउटपुट उस और गेट को इनपुट के तौर पे फीड हो रही है और फिर वो जो फाइनल और गेट की आउटपुट है वो एज अ फंक्शन आउटपुट मिल रही है। और ये हमारे पास भी सम ऑफ मिन टर्म्स हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने ये वाला फंक्शन जो पहले कभी एंड और गेट से आपने इम्प्लीमेंट किया था, ठीक है, अब multiplexer के इनसाइड भी बेसिकली आठ एंड गेट्स हैं जो एम ज़ीरो से एम सेवन तक मिन टर्म्स जनरेट कर रहे हैं और उनकी आउटपुट जो है वो एंड और गेट को अप्लाई करके और फाइनल आउटपुट आपको मिल जाती है। तो हमने ये देखा, अब हम चेक कर लेते हैं फॉर इंस्टेंस कि क्या ये जो हमारा सर्किट डिज़ाइन हुआ है यूजिंग multiplexer ये इस truth table के मुताबिक काम कर रहे हैं। Let's see हम कोई कॉम्बिनेशन देखते हैं। फॉर इंस्टेंस ज़ीरो ज़ीरो वन अप्लाई करते हैं सिलेक्शन लाइंस पे, ज़ीरो ज़ीरो वन। अब जब सिलेक्शन लाइंस पे ज़ीरो ज़ीरो वन आएगा तो हमें पता है इसकी I one जो है वो आउटपुट पे ट्रांसमिट होगी और इसकी I one पे क्या अप्लाई हुआ हुआ है, ये वन, ठीक है, इसकी I one पे ज़ीरो ज़ीरो वन, तो I one पे वन अप्लाई हुआ तो आउटपुट पे वन आ जाएगा, ठीक है। तो ज़ीरो ज़ीरो वन पे हमें आउटपुट पे वन ही चाहिए था, फाइन। लेट से मैं वन ज़ीरो वन अप्लाई करता हूँ, वन ज़ीरो वन, जब वन ज़ीरो वन अप्लाई करेंगे तो आपको पता है आई फाइव जो है वो सिलेक्ट होकर आउटपुट पे जाएगी। This is I five, I five जो है वो आउटपुट पे जाएगी और आई फाइव पे क्या आ रहा है, ज़ीरो आ रहा है। आई फाइव पे ज़ीरो आ रहा है तो ये ज़ीरो आउटपुट पे ट्रांसमिट हो जाएगा जब वन ज़ीरो वन आप सिलेक्शन लाइन पे अप्लाई करेंगे, और वन ज़ीरो वन पे हमें ज़ीरो ही आउटपुट पे मिलना चाहिए था। So I hope it is clear, ठीक है, आगे चलें। फाइन। अभी हमारे पास ये एक फंक्शन था F X Y Z, X bar Y bar Z bar plus X bar Y bar Z plus X Y bar Z bar plus X Y Z, और हमने ये कहा कि अच्छा ये फंक्शन तीन वेरिएबल्स का है, तो एक तरीका ये है कि जितने वेरिएबल्स हैं, तीन वेरिएबल हैं, तो उन तीनों वेरिएबल्स को एज सेलेक्ट लाइंस ले लें। अकॉर्डिंगली तीन सेलेक्ट लाइंस अगर होंगी तो एट क्रॉस वन का multiplexer यूज़ होगा, और उस केस में फिर हम truth table बना के अकॉर्डिंगली कुछ इनपुट्स पे ज़ीरोज़ आएंगे और कुछ पे वन्स आएंगे, और ये हमारा सर्किट डिज़ाइन हो जाएगा। ठीक है, हम इसको एक और तरीके से भी, बजाय इसके कि हम एट क्रॉस वन का MUX यूज़ करके डिज़ाइन करें, हम फोर क्रॉस वन का MUX यूज़ करते हुए भी डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ज़ाहिर है उसका फ़ायदा क्या होगा, एट क्रॉस वन MUX में एट एंड गेट्स इन साइड लगे हुए हैं और एक और गेट है, जबकि फोर क्रॉस वन MUX में चार एंड गेट्स लगे होंगे और उनकी आउटपुट और गेट को जाएगी।
ठीक है, तो देखते हैं कि उसके लिए क्या एल्गोरिदम है। अगर हमने इसी फंक्शन को एट क्रॉस वन की बजाय फोर क्रॉस वन MUX से इम्प्लीमेंट करना हो तो क्या एल्गोरिदम है। अभी हम देखते हैं, ये वही फंक्शन है जो हमने अभी एट क्रॉस वन multiplexer से इम्प्लीमेंट किया। अब हम देखते हैं एक, एक एल्गोरिदम जिसके थ्रू हम instead of eight cross one multiplexer हम उसको फोर क्रॉस वन multiplexer से इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। तो first of all F X Y Z is this function, और ये फंक्शन वही sigma zero one four and seven है। It means अगर truth table बनाएं तो M zero, M one, M four और एम सेवन पे वन है, और बाकी जो हैं वहाँ पे ज़ीरोस आ जाएंगे। ठीक है, तो हमारा फंक्शन है, हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि ये truth table मिलना चाहिए, हम जैसे मर्जी इंप्लीमेंट करें। अब ज़रा ये देखें इसमें एल्गोरिदम क्या है कि अगर आपने ये थ्री वेरिएबल्स वाला फंक्शन है तो इंस्टेड ऑफ ये कि आप तीनों वेरिएबल्स को सिलेक्ट लाइन के तौर पे यूज़ करें, आप दो वेरिएबल्स को, कोई से दो वेरिएबल्स को एज सेलेक्ट लाइन यूज़ करें। तो एल्गोरिदम ये है कि आप क्या करें कि take any n minus one variables as select lines. ठीक है, इस एल्गोरिदम में क्या है कि take any n minus one variables as select lines. ठीक है, वो कोई भी हो सकते हैं। तो इसमें तीन वेरिएबल्स हैं, एन is three तो n minus one is two. So कोई से दो वेरिएबल्स एज सेलेक्ट लाइन ले लें। लेट से मैं एक्स और वाई एज सेलेक्ट लाइंस ले लेता हूँ। ठीक है, एक्स और वाई एज सेलेक्ट लाइन ले लेता हूँ, एस वन और एस ज़ीरो के तौर पे आए। अब जब दो वेरिएबल एज सेलेक्ट लाइन लेंगे तो multiplexer का साइज़ फोर क्रॉस वन होगा। तो ये मैंने अकॉर्डिंगली फोर क्रॉस वन का MUX यहाँ शो किया हुआ है, उसकी I zero, I one, I two, I three है, आउटपुट तो एक ही होती है। तो अब एल्गोरिदम क्या है कि for n variable function you take n minus one variables as select lines. वो कोई भी एन माइनस वन वेरिएबल्स हो सकते हैं, लीविंग वन वेरिएबल। Let से हमने एक्स और वाई को एज सेलेक्ट लाइन लिया है तो जी को छोड़ दिया है। ठीक है, जी को छोड़ दिया है। वो जो वेरिएबल हम छोड़ेंगे उस वेरिएबल की फॉर्म में हमें I zero, I one, I two, I three determine करना होगा। जो वेरिएबल हम लीव करेंगे उस वेरिएबल की फॉर्म में हमें I zero, I one, I two ये जितनी भी इनपुट्स हैं वो डिटरमिन करनी होंगी। कैसे करनी होंगी अभी देखते हैं।
ठीक है जी, हमने कहा कि हमने n minus one variable select line ले लिए। हम लेट से वो एन माइनस तीन वेरिएबल थे तो n minus one is two, तो दो वेरिएबल एक्स वाई ले लिए फॉर इंस्टेंस। तो एक्स वाई जब हमने दो वेरिएबल सेलेक्ट लाइन लिए तो इनपुट चार होंगी, तो अकॉर्डिंगली फोर क्रॉस वन MUX हैं। अब हम देखते हैं कि जब सिलेक्ट लाइन ज़ीरो ज़ीरो है, जब सिलेक्ट लाइन ज़ीरो ज़ीरो है, ठीक है, तो हमें पता है उस वक्त कौन सी लाइन सेलेक्ट होनी है, उस वक्त आई ज़ीरो सेलेक्ट होनी है, ठीक है। अच्छा, अब ये देखें उस वक्त हमारे पास एफ़ क्या है, जब सिलेक्शन लाइन ज़ीरो ज़ीरो है तो उस वक्त हमें आउटपुट पे वन मिलना है irrespective of the value of Z, वो बेशक ज़ीरो हो या वन हो, हमें आउटपुट पे truth table हम पहले ही बना चुके हैं, हमें आउटपुट पे वन मिलना चाहिए। और हमें पता है जब सिलेक्शन लाइन पे यहाँ हम ज़ीरो ज़ीरो अप्लाई करेंगे तो आई ज़ीरो जो है वो आउटपुट पे जाएगी। चूँकि हमें आउटपुट पे इन एनी केस वन मिलना चाहिए, जी जो मर्जी हो, we don't care, हमें आउटपुट वन मिलना चाहिए। इसका मतलब है कि हमें इस आई ज़ीरो पे वन अप्लाई करना होगा। मैं यहाँ वन लिख देता हूँ और ये basically as I zero treat होगा, ठीक है। क्योंकि सिलेक्शन लाइन जब ज़ीरो ज़ीरो होंगी तो आई ज़ीरो जो है वो सिलेक्ट होकर आउटपुट पे आएगा और आई ज़ीरो क्या होना चाहिए, वन। क्यों वन होना चाहिए? क्योंकि हमें इन एनी केस आउटपुट पे वन मिलना चाहिए। आई ज़ीरो राउट होकर आउटपुट पे आएगी, ठीक है। चलें आगे देखते हैं। Next two combination, when selection line is zero one. अब सिलेक्शन लाइन जब ज़ीरो वन होंगी, जब यहाँ ज़ीरो वन होगी तो I one select होकर आउटपुट पे आएगा, I one select होकर आउटपुट पे आएगा, ठीक है। अब जब सिलेक्शन लाइन ज़ीरो वन है तो देखें आउटपुट पे हमें क्या चाहिए, आउटपुट पे हमें ज़ीरो चाहिए, irrespective of the value of Z, whether it is zero और वन, हमें आउटपुट पे क्या चाहिए, ज़ीरो। It mean हमें आउटपुट पे ज़ीरो चाहिए। और जब सिलेक्शन लाइन ज़ीरो वन होगी तो उस वक्त कौन सी लाइन सेलेक्ट होगी, I one select होकर आउटपुट पे आएगी। It means ये चीज़ हम I one पे अप्लाई कर देंगे, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट दो कॉम्बिनेशन देखें, वन ज़ीरो, अगर सिलेक्शन लाइन पे वन ज़ीरो हो तो आप देखें अगर जी ज़ीरो है तो हमें एफ जो आउटपुट है वन चाहिए, और अगर जी वन है तो आउटपुट ज़ीरो चाहिए। अगर जी ज़ीरो है तो आउटपुट फंक्शन वन चाहिए, और अगर जी वन है तो आउटपुट ज़ीरो चाहिए। It means कि जी का कॉम्प्लीमेंट हमें आउटपुट पे चाहिए। इसका मतलब है कि आई टू पे अगर हम जी का कॉम्प्लीमेंट अप्लाई कर दें तो वो आउटपुट, अगर यहाँ आई टू पे जी का कॉम्प्लीमेंट अप्लाई कर दें तो वो अकॉर्डिंगली आउटपुट पे चला जाएगा जब सिलेक्शन लाइन वन ज़ीरो होंगी तो ये आई टू आ जाएगा। और सिमिलरली लास्ट कॉम्बिनेशन जब वन वन होगा तो देखें हमें फंक्शन क्या चाहिए? जब z ज़ीरो है तो आउटपुट फंक्शन ज़ीरो चाहिए, जब z one है तो आउटपुट वन चाहिए। Z ज़ीरो है तो आउटपुट ज़ीरो चाहिए, z one है तो आउटपुट वन चाहिए। It means simple z जो है वो हमें आउटपुट पे चाहिए, और सिलेक्शन लाइन वन वन पे चूँकि ये चाहिए तो it mean ये I three को हमें अप्लाई करना होगा। I hope it is clear. I zero, I one, I two, I three, ये इनपुट्स डिटरमिन होंगे। I zero is one, I one is zero, I two is Z dash and I three is Z, that's it. So हम ये आई ज़ीरो पे वन अप्लाई कर देते हैं, आई, आई ज़ीरो पे वन, I one पे उसका कॉम्प्लीमेंट यानी ज़ीरो, आई टू पे जी बार, लेट से ये जी है तो इसका कॉम्प्लीमेंट आई टू पे, और I three पे हमें क्या चाहिए जी। ठीक हो गया। तो ये हमारे पास यहाँ पे सर्किट डिज़ाइन हो गया, that's it. अब हम सिर्फ इसको वेरीफाई कर लेते हैं कुछ कॉम्बिनेशन अप्लाई करके। लेट से मैं ये कॉम्बिनेशन देखता हूँ ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है, एक्स ज़ीरो वाई ज़ीरो और Z one, X zero Y zero और Z one, X zero Y zero Z one, जब जी वन होगा तो जी बार ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ चूँकि ज़ीरो ज़ीरो है सिलेक्शन लाइंस पे, तो ज़ीरो ज़ीरो पे आई ज़ीरो जो है वो आउटपुट पे ट्रांसमिट होगी, और आई ज़ीरो पे वन है तो हमें आउटपुट पे क्या मिल जाएगा वन, और हमें ज़ीरो ज़ीरो वन पे फंक्शन वन ही चाहिए था, that's it. दूसरा देख लें कि अगर हम लेट से यहाँ पे वन ज़ीरो वन देखते हैं, वन ज़ीरो वन, ठीक है, वन ज़ीरो वन, वन ज़ीरो और जी पे one, one zero one, X one Y zero Z one, one zero one, ये वन होगा तो ये तो ज़ीरो हो जाएगा। अब यहाँ पे वन ज़ीरो है सिलेक्शन लाइन पे, और वन ज़ीरो पे आई टू सेलेक्ट होती है, जब वन ज़ीरो हो तो आई टू सेलेक्ट होती है, तो आई टू पे क्या है ज़ीरो, तो आउटपुट पे हमें ज़ीरो मिल जाएगी, और वन ज़ीरो वन पे हमें ज़ीरो ही चाहिए था, that's it. ठीक है, I hope it is clear. अच्छा, ये जो हमने equations I zero, I one, I two, I three की फाइंड आउट की हैं, इसको हम एक और तरीके से भी देख सकते हैं, वो यहाँ ऑल्टरनेट वे मैंने लिख दिया है, ठीक है। और वो क्या है, हमने कौन सा वेरिएबल जो है वो छोड़ा है, हमने out of three variables X और वाई जो हैं उनको सेलेक्ट लाइंस लिया था और जी को छोड़ा था, ठीक है। तो आप बजाय इस तरीके से I zero, I one, I two, I three की वैल्यूज़ फाइंड आउट करने के, ये एक ऑल्टरनेट वे भी है, आपकी बुक में बेसिकली ये दिया हुआ है, you can use this as well.
इसमें क्या है, जो वेरिएबल हमने छोड़ा है that is z। हमें पता है कि कुछ मिन टर्म्स में z as z bar appear हो रहा होगा, जैसे एम ज़ीरो में, एम टू में, एम फोर में और एम सिक्स में, और कुछ में एज z unprimed appear हो रहा होगा, जैसे यहाँ x bar y bar z या अनप्राइम्ड है, एम वन में, एम थ्री में, एम फाइव में और एम सेवन में। क्या करें आप, आप z बार और z के ये दो रोज़ बना लें और z बार के अगेंस्ट जिन मिन टर्म्स में z as primed appear हो रहा है उनको इसके सामने लिख लें। तो वो एम ज़ीरो है, एम टू, एम फोर और M six, M zero, M two, M four और एम सिक्स। और जिनमें z as unprimed appear हो रहा है वो है one, three, five and seven, one, three, five and seven. ये लिख लिया आपने। अब आपने ये करना है कि जो भी आपको फंक्शन दिया हुआ है इसमें जो टर्म्स आपको गिवन है, इसमें जो टर्म्स आपको गिवन है, मिन टर्म्स जो गिवन है फंक्शन में, उनको सर्कल कर लें। तो एम ज़ीरो है, एम ज़ीरो को सर्कल कर लिया, एम वन है, एम वन को सर्कल कर लिया, एम फोर है उसको सर्कल कर लिया और एम सेवन है उसको सर्कल कर लिया। ठीक है, अब हमने ये I zero, I one, I two, I three determine करने हैं। तो उसका रूल ये है कि अगर किसी कॉलम में दोनों मिन टर्म्स सर्कल्ड हैं तो उसका आंसर वन आएगा। अगर किसी कॉलम में कोई भी टर्म सर्कल्ड नहीं है तो उसका आंसर आएगा ज़ीरो। और किसी कॉलम में अगर सिर्फ एक ही टर्म एनसर्कल्ड है, फॉर इंस्टेंस अगर वो अपर एनसर्कल्ड है तो जो उसके अगेंस्ट लिखा हुआ जी बार तो वहाँ जी बार आएगा, और अगर लोअर सिर्फ एनसर्कल्ड है तो जो उसके अगेंस्ट लिखा हुआ जी तो वहाँ जी आ जाएगा। ठीक है, सो अगर दोनों सर्कल्ड हैं तो वन, अगर कोई भी टर्म एनसर्कल्ड नहीं तो ज़ीरो, सिर्फ अपर सर्कल्ड है तो जी बार, लोअर सर्कल्ड है तो Z. So this is I zero, this is I one, this is I two and this is I three. So I zero is one, I one is zero, I two is z bar and I three is z. This is same, I zero is one, I one is zero, I two was z bar and I three is z. तो ये वही चीज़ें आ गई। आपने जब फाइंड आउट कर लिया तो यहाँ फोर प्लस वन MUX में I zero, I one, I two, I three apply कर दें एंड that's it. ठीक है, तो इसी चीज़ को जहन में रखते हुए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस सेम फंक्शन को आप, वही फंक्शन है, और मैंने आपसे कहा था कि कोई भी एन माइनस वन वेरिएबल है सेलेक्ट लाइन ले, ले सकते हैं। इस केस में हमने एक्स और वाई लिए थे, जी को छोड़ा था। Let's say अगर मैं आपसे कहूँ ये सेम फंक्शन है, और इस केस में अगर मैं आपसे कहूँ कि वाई और जी को एज सेलेक्ट लाइन ले लें वाई और जी को सिलेक्ट लाइन लें, ठीक है, एक्स आपका रह जाएगा, तो एक्स ज़ाहिर है एज एक्स बार होगा कुछ टर्म में और कुछ में एज एक्स होगा। किन में एक्स बार होगा? M zero, M one, M two, M three में, और किन में एज एक्स होगा? फोर, फाइव, सिक्स, सेवन में। फिर आपने वही करना है कि जो एम ज़ीरो है, एम वन, फोर और सेवन, ज़ीरो, वन, फोर और सेवन, उनको सर्कल कर लें। और फिर आपने जहाँ दोनों टर्म सर्कल्ड हैं वहाँ वन, जहाँ सिर्फ एक टर्म सर्कल्ड है अपर है तो एक्स बार, कोई भी सर्कल नहीं तो ज़ीरो, और जहाँ सिर्फ लोअर सर्कल्ड है तो वहाँ एक्स आ जाएगा। ये आई ज़ीरो होगा, ये आई वन होगा, ये आई टू होगा और ये आई थ्री होगा। तो आप ये खुद से अब डिज़ाइन कर लें। आई ज़ीरो पे वन अप्लाई करें, फोर क्रॉस वन का MUX यूज़ होगा। वाई और जी इसकी सिलेक्शन लाइन पे अप्लाई करें, उसकी आई ज़ीरो पे वन, आई वन पे एक्स बार, आई टू पे ज़ीरो और आई थ्री पे एक्स अप्लाई करें और उसके बाद कॉम्बिनेशंस को वेरीफाई कर लें। I hope आपको ये समझ आ जाए, आ गया होगा कि हम, और इसका आंसर यही truth table वही होगा। इस केस में हमने एक्स और वाई को एज सिलेक्शन लाइन लिया था और जी को छोड़ा था, और इस एग्जाम्पल में हमने वाई और जी को सिलेक्शन लाइन लेना है और एक्स को हमने छोड़ा था, और, और आपका जो आई ज़ीरो आई वन वगैरह है वो in terms of X bar और एक्स जो है वो डिटरमिन होगा। सर्किट ड्रॉ करें, उस पर आई ज़ीरो पे ये अप्लाई करें, आई वन पे ये, आई टू पे ये, आई थ्री पे ये, और वाई और जी एज सेलेक्ट लाइन्स लें और कुछ कॉम्बिनेशन अप्लाई करके टेस्ट करें। Thank you very much.